यशुदरा नगर थाना शेतर में गुरुवार की रात यी रिक्षा पार्क करने को लेकर हुए विवाद में एक अपराधी ने तीन युवको पर चाको और पत्थर से हमला कर दिया जमकर मारपीच भी हुई इस वारदात में एक की मौत हो गई जबकि आरोपी सही तीन जखमी है ब्रतक इंदिरा गांधी नगर निवासी योगिश दिलीब धमाय बता गया है तो वहीं आरोपी कुंदनलाल गुपता नगर निवासी रामाकांद और व्रामभाव शाहु का भी मेयो अस्पताल में उपचार चल रहा है विनोबा भावे नगर निवासी नन्नुमल लाल और उसका एक दोस भी इस मामले में जखमी हुआ है आपको बता दे कि रमाकांद के खलाफ चूरी के कई मामले दर्ज है दरसल रमाकांद ने फिर रक्षा खड़ा करने को लेकर उससे विवाद किया था गाली कलोच मारपीट में बदल गई इसे दोरान रमाकांद ने चाको निकाल कर तीनों पर हमला बोल दिया तीनों ने भी जम कर उसका विरोध किया नन्नुमल ने भी पथर और इट से इसका विरोध किया लेकिन योगेश इस मामले में पूरी तरह जखमी था बताय जा रहा है कि अधिक मातरा में खून बहने के कारण उसकी मौत हो गई इस मामले में पूलीस ने सभी आरोपियों को गिरफतार किया है साथी मृतक योगेश धामने और रामभाव शाहू पर 307 का मामला दर्च किया गया है पी मैक्सी गड़ी पारकिंग करने चाहा हूं कि लावली ले असले आमोगे दोन लोकान ना थड़ा धलानी तैन नी तैं मैक्सी गड़ी वले शी वाद युवात केला आनी तो वाद तितेस मिटला होता परन्तु काल्चे दिवशी ते दोन लोका त्यात एक रेकाड़ वरी लारोपिया है जो चोरी चाहू गुन्या मतला है रामभाव शाहू नून तैसे ना आवाए तैसे एक मित्र योगेश मनुना है धामने ते पर तिते आले त्यास मोल्य अनी तेन तेंटे सी पुन्ना वाद सूरू केले ते तीन लोका नशी आनी वाद केले मुडे तैन चाहा आपसा मदे वाद हूं ते योगेश धामने आहे याला गंबीर मार लागला आनी तेला उक्छर गरेता अपन खॉस्पिडल मदे गेला तीते तेला डाक्टर नं मैद इन्बिसे नियूस के लिए केमरा परसनक लेज भरदवाज के साथ अभिशेक पांसिक रिपोर्ट